मुख्यमंतरी जहराम ठाकुर, जिलाबिलासपुर और मंडी के दो दिवसी दोरे पर हैं जिलाबिलासपुर के नमहोल में मुख्यमंतरी जहराम ठाकुर के पहुंचने पर उनका भवे स्वागत किया गया जिसके बाद मुख्यमंदरी ने नमहोल में एक विश्याल जनसभा को सम्मोधित करते हुए कहा कि भाजपा अपने दुष्टिपत्र 2017 को राज़ी सरकार के नीतिगत दस्तावेज में अपनाएगी मुख्यमंदरी ने कहा कि पार्टी में होंसले वो उत्सा की कोई कमी नहीं है जिसके चलते भाजपा उमीदवार की जीत के लिए कोई कोड कसर नहीं रखी गई लेकिन ये समय की बात है कि नैनदेवी विधानसभा क्षेतर में भाजपा टिकर पर चुनाव लड़ने वाले रंदीर शर्मा विजय नहीं हो सके जैराम ठाकु ने कहा कि विधानसभा में इस बार रंदीर शर्मा की कमी खलेगी बेशक रंदीर शर्मा चुनाव हार चुके हैं लेकिन वो अभी भी भाजपा के स्तम बाने जाते हैं साथी जैराम ठाकु ने कहा कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, राष्ट्य भाजपा अध्यक्ष अमित्सा, राज्य पार्टी रभारी मंगल पांडे और अन्य भाजपा के वरिष्ट नेताओं ने भाजपा की भारी जीत के लिए बहुत बड़ा योगडान दिया है जिसके लिए वो उन सब ही के अभारी है मुक्यमंतरी ने भरोसा दिलाया कि वर्तबान सरकार पारदर्शी, एवनुस्वच प्रशासन वगरीबु का कल्यान सुनिश्चित करेगी लबी बात में कहूँगा, मैं सिर्वीतरें कहना चाहता हूँ आप सब के सहयोग से ये सरकार बनी है आप सब के सहयोग से सरकार को चलाएंगे ये सरकार जनता के लिए समर्पित होगी जनता के लिए समर्पित होगी और जिमाचल पक्रेश में सच प्रशाशन देनी की हमारी तो है जिस बात का जीपर हमारे रंधीर टी कर रहे थे कि वीजर डॉपमेंट जिस वीजर डॉपमेंट की कमेटी जो भमालई गए थे उसके चेर्रमेंट भी रंधीर लेो थे उसमें जीकर इस बात का है तो हमाई पार्टी के राश्ठी देशित inya तो बिलासपुर से अनीश चौहान रिपोर्ट